भूतिया ट्रेन जल परियां और भूतिया उल्लू एक बार अमित को गाउं से उसके पिता का फोन आता है वो अमित को जल्द से जल्द गाउं आने के लिए कहते हैं क्योंकि अमित की मा की तबियत बहुत खराब चल रही होती है ये खबर सुनकर अमित अपनी पतनी राधिका के साथ अपने गाउं रामपुर के लिए ट्रेन के लिए स्टेशन पहुँच जाता है कुछ मिंटो की देरी की वज़े से अमित की ट्रेन छूट जाती है ये देखकर अरे ये क्या बस कुछ मिन्टों की देरी की वज़े से हमारी ट्रेन चुट गई हमें तो जल्द से जल्द गाउं पहुँचना है अब क्या करेंगे ये सुनकर अमित कुछ नहीं बोलता और बस मायूस होके खड़ा होता है थोड़ी देर बाद अमित अगली ट्रेन के बारे में पता करने चला जाता है वहाँ अमित को पता चलता है कि अगली ट्रेन रामपूर तो जाएगी पर किसी दूसरे रास्ते से वो भी कुछ घंटों बाद ये सुनकर अमित और राधिका खुश हो जाते हैं कि अब वो कल तक गाउं पहुँच जाएंगे दोनों स्टेशन पर उस ट्रेन का इंतिजार करने लगते हैं रात के दस बजे के बाद आस पास वो ट्रेन आती है ट्रेन में बैठ कर चलो अच्छा हुआ हम इस ट्रेन के बारे में पता चल गया अब हम समय पर गाउं पहुच जाएंगे हाँ रादिका गाउं पहुचना बहुत जरूरी है मा की तबियत बहुत खराब हो रही है वो हम दोनों को बहुत याद कर रही है दोनों ऐसे ही बात कर रहे होते हैं थोड़ी देर बाद अगला स्टेशन आ जाता है यह देख कर अरे यह ट्रेशन स्टेशन पर क्यों नहीं रुकी वही सामनी के सीट पर एक पती-पत्नी रमेश और कमला बैठे गया होते हैं रादिका की बात सुनकर बाभी लगता है यह सूपर फास ट्रेन है यह सुनकर रमेश की पत्नी कमला बिएती है सूपर फास नहीं नॉन स्टॉप ट्रेन है ये सुनकर राधिका और अमिद भी हसने लगते हैं चारों आपस में बात करने लगते हैं कुछ देर बाद बारा बच जाते हैं ट्रेन एक फुल के उपर रुख जाती है और अचानक आवाज आती है को नहीं बचेगा सब को खा जाओंगी आवाज सुनकर वहाँ बैठे सारे पैसेंजर्स डड़ जाते हैं और आधिका बोलती है कौन है? तब ही एक बूड़ी औरत वहाँ आ जाती है उसके सफेद लंबे विखरवाल होते हैं और हाथ में रेंडा पकड़ा हुआ होता है उसकी आँखे पूरी लाल होती है ऐसा लग रहा होता है मानू की खुट निकल रहा हो उसे देखकर वो चारों और डर जाते हैं पर थोड़ी हिम्मत करके कमला बोलती है क्या हुआ माई? आपको क्या चाहिए? बूरी औरत अपनी पूरी गर्दन को गोल घुमाती है और कहती है तुम लोगों की जान चाहिए तुम सबको मरना होगा इतना कहते ही बूरी औरत चुडैल का रूप ले लेती है और अपनी उसकी गर्दन को पकड़ कर घुमा देती है और वहीं पर उसकी मौत हो जाती है ये सब देखकर तीनों डर के मारे कापने लगते है और कमला बहुत होने लगती है ये सब देखकर जाने दो हमें, हमने तुम्हारा क्या बिगाडा है चुडैल अमित के बाल पकड़ कर उसे हवा में फेक देती है और कमला के दोनों हाथों को पकर कर जैसे ही उसे मारने वाली होती है तभी वहाँ एक भूतिया उल्लू आ जाता है और दुष्ट चुडैल छोड़ दे इन मासूम लोगों को इन लोगों ने तेरा क्या बिगाड़ा है ये सुनकर भूतिया उल्लू अगर तुझे अपनी जान प्यारी है तो यहां से चला जा वरना इन लोगों से पहले मैं तुझे खत्म कर दूँगी मैं कोई मामुली उल्लू नहीं हूँ मैं भूतों के सरदार का भाई हूँ मुझे मारना इतना असान नहीं है बूतिया उल्लू के ऐसा कहते ही चुडैल बूतिया उल्लू पर आक्रमन कर देती है बूतिया उल्लू चुडैल के गले को जोर से पकड़ लेता है और तहता है आप लोगे काम करो, यहां से भाग जाओ और किसी और बोगी में चले जाओ आमित, राधिका और कमला तीनो जैसे ही भागने लगते हैं बूतिया उल्लू और चुडैल दोनों हसने लगते हैं और बूतिया उल्लू कहता है अरे मेरी दोस्ट चुडैल एर इनसानों को देखो ना कितने जल्दी मेरी बातों में आ गए इने लगा बच कर भाग जाएंगे बीचारे चुडैल और भूतिया उल्लू आपस में बाते करते हुए हस रही होते हैं तब ही कमला राधिका से धीमी आवाज में कहती है राधिका भेहन, मैंने किसी के मुँँ से सुना था कि इस पुल के नीचे जल्परी भी रहती है अगर हम उन तक अपनी बात पहुचा दे तो शायद वो हमारी मदद करनी के लिए आ जाएं तब ही राधिका एक सिक्का निकालती है हे जल्परिया, मुझे पता है आप इसी पुल के नीचे हैं हमारी जान बजाईए राधिका सिक्का पानी में फेक गेती है इतने में चुड़यल अमित को घसाथे हुए दूसरी बोगी में ले जाती है उधर जल्परियों को राधिका द्वारा फेका हुआ सिक्का मिल जाता है और जलपरियां अपनी जादूई शक्तियों से सब देख लेती हैं भूतिया उल्लू राधिका और कमला को भी गसी उत्ते हुए दूसरी बोगी में ले जा रहा होता है तभी वहाँ एक जलपरी आ जाती है दोष्ट भूतिया उल्लू और चुड़ेल छोड़ दो इन लोगों को जलपरी अपनी जान को सलामत चाहती हो तो यहां से चली जाओ तभी भूतिया उल्लू उड़ते हुए आता है और अपने पंखों से जलपरी पर बार कर देता है जलपरी उल्लू के दोनों पंखों को पकड़ कर तोड़ देती है पंख के तूटते ही उल्लू मर जाता है यह देखकर मैं तुझे नहीं छोड़ूंगे जलपरी तूने मेरे दोस्ट की चान ले लिए अब तू नहीं बचेगी इतना कहते ही चुडैल अपने दोनों हाथों को लंबा करके जलपरी को पकड़ने लग जाती है तभी जलपरी वहाँ से गायब हो जाती है चुडैल जलपरी को यहाँ वहाँ देखने लगती है तभी जलपरी चुडएल के दोनों हाथों को जादूई रसी से बान देती है चुडएल चिलाते हुए कहती है चोड़ दे मुझे, चोड़, चोड़ तभी रादिका वहां आती है और कहती है तुम हम लोगों को क्यों मार रही हो, हमने तुम्हारा क्या पिगाड़ा है ये सुनकर तुम इंसान ऐसे ही होते हो, किसी के अंदर दया नहीं होती ये सुनकर तुम इंसानों की वज़ा से मेरी ये हालत हुई है ऐसा क्या हुआ था तुम्हारे साथ? ये सुनकर चुडैल रोने लगती है मैं इसी ट्रेन में लोगों से पैसे मांग कर गुजारा करती थी रोज की तरह जब मैं यहीं बैट कर पैसेंजर से पैसे मांग रही थी तब ही उसने मुझे जोर से धका दिया मैं गाड़ी के बाहर जाकर गिर गई और मेरी माथ हो गई मेरी आत्मा निकल कर ट्रेन में भटकने लगी और मैं एक चुडैल बन गई चुडैल की कहानी सुनकर जलपरी कहती है तुम्हारे साथ जो हुआ बहुत हुलत हुआ पर हर इंसान ऐसा नहीं होता तुम ये सब छोड़ दो तुम्हारी आत्मा को शांती मिल जाएगी ये सब सुनकर चुडैल की आँखे लाग जाती है और चुडैल कहती है किसी को नहीं छोड़ूंगी अब सबको मरना होगा चुडैल और जलपरी दोनों एक दूसरे के साथ लड़ने लग जाती है चुडैल जलपरी को घायल कर देती है इतने में दूसरी जलपरी अपने साथ जादूई पानी लेकर आती है और चुडैल पर डाल देती है और चुडैल देखते ही देखते गायब हो जाती है उसके बाद राधिका, अमिद और कमला दोनों जलपरियों को धन्यवाई करते हैं और दोनों जलपरियां वापस चली जाती हैं इसके बाद राधिका और अमिद भी अपने गाउं चले जाते हैं